Good morning everyone. अब तक हमने डब, जो मेरे पास पोलराइजेशन है by reflection, reflection and scattering ये स्टडी की है। रिफ्लेक्शन की आपके पास कुछ लिमिटेशंस आ गई थी, तो हमने रिफ्लेक्शन के बाद हमने रिफ्लेक्शन को स्टडी किया था, क्योंकि आपके पास जो पोलराइजेशन बाय रिफ्लेक्शन था उसमें क्या हो रहा था आपके पास कि कुछ ही परसेंट मेरे पास जो पोलराइज वेव है, पोलराइज या लाइट बोल सकते हैं, मेरे पास क्या होता है सिर्फ एट परसेंट इंटेंसिटी की मिल रही थी, ठीक है। इस वजह से उसको मॉडिफाई फॉर्म में हमने क्या किया था, पोलराइजेशन बाय रिफ्रैक्शन, वहाँ से क्या मिल रही थी आपके पास, उसकी परसेंटेज क्या हो गई थी, ऑटोमेटिक इंटेंसिटी और परसेंटेज दोनों क्या हो रही, इंक्रीज हो रही थी, ठीक है। उसके बाद हमने स्कैटरिंग का फिनोमेना स्टडी किया था, जिसमें हमने थायोसल्फेट का सोल्यूशन लिया था और उसमें हमने एच टू एस ओ फोर को ऐड कर दिया था। उसकी जो नेसेसरी कंडीशन थी आपके पास वो थी कि जो मेरे पास लाइट है उसके जो पार्टिकल, जो सॉरी अनपोलराइज लाइट है उसकी वेवलेंथ और जो मेरे पास पार्टिकल हैं उनका साइज़ क्या होना चाहिए, कंपेरेबल होना चाहिए, तब जाके आपके पास क्या होगा, स्कैटरिंग का फिनोमेना शो होगा। ये एक नेसेसरी कंडीशन है उसकी, ठीक है। और ऑब्जर्वेशन हमने क्या की थी, परपेंडिकुलर ऑब्जर्वेशन की थी। तो और हमें जो निकोल क्रिस्टल है या फिर हमारे पास क्या terminal polarize analyser as a analyser use करके क्या चेक कर सकते हैं कि मेरे पास जो लाइट है वो पोलराइज है या नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, और उसमें जो चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, उसको रोटेट करेंगे, तो ऑब्वियसली बात है एनालाइजर में क्या हो रहा था, उसको रोटेट करने पे पोलराइज लाइट की इंटेंसिटी क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी। तो उसको भी जब रोटेट करके देखोगे तो मेरे पास क्या हो जाएगी, उसकी इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट है मेरे पास डबल रिफ्रैक्शन। डबल रिफ्रैक्शन क्या होगा, डबल रिफ्रैक्शन क्या होता है, एक फिनोमेना है। अगर हम जनरल फॉर्म में देखें तो मेरे पास क्या होगा, आपने इस टाइप का देखा होगा, वेट, ये मेरे पास पेंसिल है, किसी भी चीज़, कोई ग्लास वगैरह कोई ऐसी चीज़ देखी होगी जिसमें से हम जैसे पेंसिल को रखे वो दो दो दिखाई देती है आपको, ठीक है। दूसरी थोड़ी लाइट से फॉर्म में होगी, एक तो स्ट्रेट ही फॉर्म में डिफाइन देती है जिसमें है वैसे ही दिखाई दिखाई देगी, और दूसरी क्या होगी हल्के से फॉर्म में डिफाइन मतलब दिखाई देगी आपको। ये मैं आपके पास ग्रुप में सेंड कर दूंगी, पिक इसमें क्लियर नहीं आ रही। तो मेरे पास क्या होगा, डबल डिफाइन जो दिखाई देती है इसको क्या बोलोगे आप, ये जो प्रॉपर्टी है कैल्साइट क्रिस्टल होता है, तो उसमें मेरे पास क्या होगा, ये मतलब ग्लास की जगह हमें क्या करना है, अब क्रिस्टल को यूज़ करना है, तो मेरे पास क्या होगी, डबल दिखाई देगी। तो इसी फिनोमेना को आप क्या बोलोगे, डबल रिफ्लेक्शन की, रिफ्लेक्शन का फिनोमेना स्टडी करोगे, ठीक है। ये शुगर, शुगर, टोपाज, मीका वगैरह, ये मतलब एग्जाम्पल है इसके। इन सब में से मेरे पास क्या होगा, ये डबल फॉर्म में दिखाई देगी, ठीक है। तो मेरे पास जनरल फॉर्म में अगर प्रैक्टिकल उसमें देखें तो मेरे पास ये क्या होगा, डबल रिफ्लेक्शन का फिनोमेना होगा। अब डबल रिफ्लेक्शन एक्चुअल में क्या होगा, एक्चुअल में मेरे पास हमने बोला दो दिखाई दे, एक तो मेरे पास सीधी, दूसरी मेरे पास क्या होगा, एक टेढ़े फॉर्म में। तो मेरे पास क्या होगा, यहाँ से डबल रिफ्लेक्शन क्या होता है, अगर इसकी डेफिनेशन की बात करिए, बोले जब मेरे पास अनपोलराइज लाइट या फिर ऑर्डिनरी लाइट क्या होगी, पास करेगी किससे, क्वार्ट्ज क्रिस्टल से या फिर कैल्साइट क्रिस्टल से, ठीक है। तो ग्लास में नहीं करेंगे, ग्लास तो हम ट्रांसपेरेंट मीडियम एज ए पहले स्टडी भी कर चुके हैं जिसमें हम रिफ्लेक्शन का फिनोमेना किया था और ग्लास प्लेट रख के हमने उनकी इंटेंसिटी को इंक्रीज कर दिया था।
ये बोला हम क्या करेंगे यहाँ पे कैल्साइट क्रिस्टल का यूज़ करेंगे या फिर quartz crystal, mica, sugar, topaz, इन सब का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, मतलब इनके क्रिस्टल को यूज़ करके किसी भी चीज़ का क्रिस्टल यूज़ कर सकते हैं। ये बोल रहे हैं वहाँ पे क्या होगा, आपके पास दो रिफ्लेक्ट रिफ्रैक्टेड बीम क्या है दिखाई देंगे, ठीक है। तो मेरे पास ये दो रिफ्रैक्टेड बीम जो दिखाई दे रहे हैं, इसी चीज़ को क्या बोलते हो आप, डबल रिफ्रैक्शन का फिनोमेना बोलते हो, ठीक है। और जो मेरे पास जो क्रिस्टल है इस फिनोमेना का शो करेगा उसको बोलोगे डबल रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल, ठीक है। अब इसमें होता है क्या, ये बोले जब मेरे पास एक लाइट है, ऐसे मेरे पास सोर्स है, वहाँ से क्या आएगी ऑर्डिनरी या फिर हम बोल सकते हैं अनपोलराइज लाइट आएगी, यहाँ पे फॉल होगी क्रिस्टल के ऊपर हमारे पास फॉल होगी, तो फॉल होते मेरे पास क्या होगी, एक तो क्या होगी ऑर्डिनरी सीधी लाइट जाएगी और दूसरी मेरे पास क्या होगी थोड़ी सी क्या होगी अपना एंगल क्या कर लेगी डाइवर्ट कर देगी। मेरे पास क्या होगा यहाँ पे क्या होगा दो रिफ्रैक्टेड लाइट आ रही है, तो यही क्या आपके पास डबल रिफ्रैक्शन का फिनोमेना होगा। ये बोला है जो मेरे पास डबल रिफ्रैक्शन है वो ईजिली हम शो कर सकते हैं कि मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे इसने पेपर पे मार्क कर लिया, एक ई की फॉर्म में, एक क्या कर लिया ओ की फॉर्म में कर लिया, मतलब दो इमेज आ रही थी तो दोनों को क्या कर दिया, एक ई लिख दिया, एक क्या लिख दिया ओ लिख दिया। पहले अगर मैं ओ की बात करूँ तो बोले अगर मैं क्या करूँगी क्रिस्टल को जो इंसिडेंट एक्सिस है उसको रोटेट करोगे तो मेरे पास जो एक इमेज है वो तो क्या रहेगी स्टेशनरी रहेगी, मतलब जो ऑर्डर एक इमेज है वो क्या रहेगी स्टेशनरी, मतलब फिक्स रहेगी, वो रोटेट नहीं करेगी, ठीक है। तो जो स्टेशनरी इमेज है उसको क्या बोलोगे ऑर्डिनरी इमेज। और मेरे पास जो रिफ्लेक्ट एंड अब जो रे है, जो मेरे पास रिफ्रैक्टिव रे आ रही है, जो ऑर्डिनरी रे है या जो इस इमेज को प्रोड्यूस कर रही है, ऑर्डिनरी इमेज को प्रोड्यूस कर रही है, उसको क्या बोलोगी ओ रे या फिर ऑर्डिनरी रे बोलोगे, ठीक है। तो मेरे पास क्या होगा, एक तो मेरे पास क्या आ गया यहाँ पे ओ रे होगी, इसका मतलब, और दूसरी क्या होगी ई रे होगी, ठीक है। तो मेरे पास जो ओ रे।